हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Netflix एप्लीकेशन के बारे में। फ्रेंड्स, Netflix एप्लीकेशन को ओपन कर रहे हैं तो प्रॉब्लम्स आ रही है, यानी उसमें कुछ एरर आ रहा है। तो फ्रेंड्स, उस एरर को कैसे सॉल्व करना है आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, हमने Netflix एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन कर लिया और देखते हैं इस पर क्या एरर आ रहा है और उस एरर को कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप पूरा ध्यान से देखिए। देखिए यहाँ पे ओपन हुए कुछ सेकंड हो भी गया, अभी ओपन नहीं हुआ है, लेकिन देखते हैं कब तक ओपन हो जाएगा। अगर ओपन हो जाता है तो ठीक है, नहीं ओपन होता है तो उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ एरर आएगा, वो कौन सा एरर आएगा पहले वो आप ध्यान से देख लीजिए। देखिए यहाँ पे एरर भी आ गया, यानी ओपन नहीं हुआ, एरर दिखा रहा है यहाँ पे, sorry we could not reach the Netflix service, please try again later. यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है माइनस वन जीरो जीरो वन। तो फ्रेंड्स, इसे ओके कर दीजिए और क्या करना है, इसे क्लोज कर देना। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ से अपने जो क्रोम ब्राउज़र है, क्रोम ब्राउज़र पे आना है और यहाँ से आपको सिंपली क्या करना है, एक पेज ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको क्रोम ब्राउज़र में सर्च करना है W W dot Netflix dot com और इसे सर्च पे क्लिक करना है। अब देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ से हमारी जो हमने इसका लिंक डाल के क्रोम ब्राउज़र में सर्च किया है, अब क्या लिख कर आता है, ओपन होता है कि नहीं होता है। अगर इसमें भी नहीं ओपन होगा तो हम आपको बताएंगे कि आगे क्या करना है। अगर ओपन हो जाता है तो आपको कुछ नहीं करना होगा आगे। तो फ्रेंड देखिए, इसमें भी कुछ एरर आ रहा है। इसमें क्या एरर आ रहा है, this site can not be reached. और नीचे की तरफ यहाँ पे लिखा हुआ है try checking the connection error, यहाँ पे टाइम आउट दिखा रहा है, यानी आपकी जो कनेक्शन है फ्रेंड्स, आपकी दिक्कत कहाँ से आ रही है, जो आपका नेटवर्क है यानी आपकी कनेक्शन है उसकी स्पीड कम है। और Netflix को ओपन करने के लिए फ्रेंड्स आपको स्पीड यानी थोड़ा और चाहिए। अगर आप उसके जगह पे कोई और साइट ओपन कर रहे हो तो ओपन हो जा रहा है, लेकिन अगर Netflix Open कर रहे हो तो आपकी जो मतलब Netflix की साइट है वो नहीं ओपन हो पा रहा है। तो फ्रेंड्स, इसकी दिक्कत एक ही है कि आपकी जो नेटवर्क यानी डेटा स्पीड है फ्रेंड्स बहुत कम है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, मान लीजिए आपके पास वोडाफोन का सिम है या जियो का है या बीएसएनएल का है, आइडिया का है, कोई भी किसी भी कंपनी का सिम है, तो आपको सिंपली क्या करना है फ्रेंड्स, आपको अपने जो कंपनी का सिम है उस कंपनी का जो कंपनी का नंबर होता है टोल फ्री नंबर, आपको उस नंबर पे क्या करना है, कॉल करना है। और कॉल करने के बाद से फ्रेंड्स आपको अपने जो भी कंपनी के मतलब वहाँ पे फ़ोन रिसीव करते हैं तो आपको क्या करना है, कि उनसे कहना है कि सर ये हमारी प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमारा जो साइट है और एक ही साइट पे हमारा ये प्रॉब्लम आ रहा है कि हम जब भी उसे ओपन कर रहे हैं, ऐप से कर रहे हैं तो वो भी उस पर मतलब नेटवर्क की प्रॉब्लम दिखा रहा है। अगर साइट से ओपन कर रहे हैं क्रोम ब्राउज़र से तो भी उसमें नेटवर्क का प्रॉब्लम दिखा रहा है। तो सर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो क्या करेंगे फ्रेंड्स, वो जो आपकी एरिया का नेटवर्क होता है उसकी स्पीड को क्या कर देंगे, ठीक कर देंगे। यानी वो नेटवर्क की स्पीड थोड़ा बढ़ जाएगा, कंप्लेन आपकी दर्ज हो जाएगी और आपकी नेटवर्क की व्यवस्था जो है फ्रेंड्स स्पीड बढ़ा दी जाएगी। और उसके बाद से आप अपने Netflix एप्लीकेशन को भी यूज कर पाएंगे आसानी से, और आपकी जो क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर रहे हैं तो वहाँ से भी ओपन कर पाएंगे, यानी दोनों जगह से आप यूज कर पाएंगे बहुत ईजिली। और कोई आपकी एप्लीकेशन में कोई दिक्कत नहीं है और ना ही आपके क्रोम ब्राउज़र में, तो ये सिर्फ नेटवर्क की दिक्कत है। तो फ्रेंड्स I hope कि वीडियो आपको पसंद है। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।